नमस्कार, मैं ऐश्वर्या और Lokmat dot com Lokmat news dot in में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है श्री अयाज मेमन जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में आपका।
धन्यवाद, thank you, thank you so much.
सबसे पहले तो बढ़ते हैं वर्ल्ड कप की तरफ। आज पूरी भारत में I P L का माहौल है, लेकिन अगर वर्ल्ड कप की बात की जाए तो आपको क्या लगता है कि सिलेक्शन कब तक जाहिर हो सकते हैं?
पंद्रह तारीख का अनाउंस किया है बी सी सी आई ने कि जो स्क्वाड है, जो टीम पंद्रह मेंबर की टीम जो है वो चुनी जाएगी और पंद्रह को अनाउंस करेंगे।
हम्म हम्म
कट ऑफ डेट था तेईस तारीख का, तेईस अप्रैल तक हर किसी टीम को अपना टीम जो स्क्वाड है वो अनाउंस करना था। न्यूजीलैंड ने ऑलरेडी कर दिया है।
हम्म
अफगानिस्तान ने केवल ये कहा है कि कैप्टन उनके जो है वो चेंज हो जाएंगे, स्क्वाड अभी तक अनाउंस नहीं किया है। लेकिन मुझे लगता है कि बाकी जितनी भी टीम है, दस टीम टोटल खेलेगी, तो आज कल परसों पंद्रह सत्रह तेईस के पहले सबको अनाउंस करना तो है ही। इंडिया का डेट जो अनाउंस किया गया है वो है पंद्रह का।
रोहित शर्मा भी इंजर हुए हैं इस सामने में, तो आपको क्या लगता है उनकी इंजरी का वर्ल्ड कप पे कितना असर दिख सकता है?
मुझे नहीं लगता है कि वर्ल्ड कप तक उनको प्रॉब्लम होगा, क्योंकि इंजरी इंजरी तो हमेशा खतरे से भरी रहती है। लेकिन वर्ल्ड कप इंडिया का पहला match first week of June में है, तो काफ़ी टाइम है उनके पास फुल रिकवरी करने के लिए। बल्कि मुझे लगता है कि I P L के दौरान ही जो है वो वापस आ जाएंगे।
सिलेक्शन टीम का एक स्टेटमेंट आया है कि I P L में क्या परफॉर्मेंस रहेगा आ, मतलब खिलाड़ियों का, उसका कोई भी असर वर्ल्ड कप के सिलेक्शन पे नहीं दिखेगा। इस पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये कहा तो उन्होंने था पहले कि जो, क्योंकि I P L जो है वो टी ट्वेंटी फॉर्मेट है, वर्ल्ड कप जो है वन डे फॉर्मेट है, तो मौसम्बी, नारंगी और सेब को आप कंपेयर नहीं कर सकते।
हम्म हम्म
लेकिन क्या हुआ है कि विराट कोहली ने भी ये कहा था कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो सीरीज़ हुई थी उससे पहले कि हम जो वनडे का फॉर्म रहा है उस पर ही हम जाएंगे टीम सिलेक्शन में, टी ट्वेंटी I P L में जो होगा वो नहीं देखेंगे। रोहित शर्मा I P L के दौरान उन्होंने कहा है कि जो वनडेज में फॉर्म रहा है उसी पे जाना चाहिए सिलेक्शन। लेकिन दिक्कत ये है कि जो वनडे का फॉर्म था, जैसे के एल राहुल, अंबाती रायडू, दिनेश कार्तिक, ये सब उम्मीदवार थे, उनका फॉर्म जो है स्लाइड हो गया था, डाउनहिल आ गया था। के एल राहुल तो खैर कुछ अरसे तक बैन हो गए थे खेलने से, तो प्रॉब्लम पैदा हो गई इंडियन टीम के लिए। जो एक साल पहले ऐसा लग रहा था कि टीम बिल्कुल मजबूत है, बैटिंग ऑर्डर पूरा सेटल्ड है। अगर आप एक साल पहले जाएं साउथ अफ्रीका में, जब इंडियन टीम ने बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया था, वहाँ पर अजिंक्य रहाणे हमारे विराट कोहली के साथ सबसे बेस्ट बैट्समैन नजर आए थे। और तब तो स्टेटमेंट भी आ गया था टीम मैनेजमेंट से कि हमें नंबर चार बैट्समैन मिल गया है, वो है अजिंक्य रहाणे। लेकिन छः आठ महीने में अजिंक्य रहाणे स्क्वाड में ही नहीं रहे। तो ये सब उतार चढ़ाव हुए हैं और मेरे ख्याल से मजबूरन सिलेक्टर्स को और टीम मैनेजमेंट को I P L के फॉर्म पर ही थोड़ा सा तवज्जो देना पड़ेगा और डिसाइड करना पड़ेगा। जैसे कि ऋषभ पंत, के एल राहुल, दिनेश कार्तिक, विजय शंकर, केदार जाधव, ऐसे जो मिडिल ऑर्डर के कुछ बैट्समैन हैं। हालांकि मैं मानता हूं कि केदार जाधव और विजय शंकर की जगह बिल्कुल बनती है, लेकिन दिनेश कार्तिक जो है उनके ऊपर कुछ सवाल उठे हैं। तो ये फॉर्म जो I P L में है ये ज़रूरी हो गया उस पर निगाह डालने के लिए।
ओके सर, अगर दो अच्छे खिलाड़ी भारत के देखे जाए तो लोकेश राहुल और हार्दिक पांड्या, जो कि अभी विवादित है कॉफ़ी विद करण के बाद, तो उसका भी रिजल्ट आने वाला है, तो उस रिजल्ट का इस वर्ल्ड कप के सिलेक्शन में कितना असर दिखाई देगा, आपको क्या लगता है?
मुझे नहीं लगता है कि वर्ल्ड कप के सिलेक्शन पे अब कुछ प्रॉब्लम होगा। ये प्रोटोकॉल की तरह और जो बी सी सी आई के रूल्स है उसके हिसाब से चलते हुए, क्योंकि नया ओम्बड्समैन आया है, एक ओम्बड्समैन अपॉइंट किया जो उस वक्त नहीं था अपॉइंटेड, तो ओम्बड्समैन के सामने पेश का इनकी पेशी हुई है। हार्दिक पांड्या और के एल राहुल उनसे मिलेंगे, अपना पोजीशन बताएंगे, और ऑलरेडी उन्हें सज़ा मिल गई एक सीरीज से बाहर, पहले उनको बुला लिया वापस ऑस्ट्रेलिया से, फिर ज़्यादा तो कुछ अरसे तक खेलने नहीं दिया।
जी।
तो मेरे ख्याल से ये है ज़रूर कि एक और वार्निंग हो सकती है, शायद फ़ाइन भी हो, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि उनका वर्ल्ड कप में खेलना उस पर कोई you know पाबंदी पाबंदी आएगी या कुछ होगा।
हम्म। जी बिल्कुल सर। इसके बाद मैं पूछना चाहती हूँ कि आज की जो मैच है, आज का जो सामना है I P L का, Kings Eleven Punjab versus Mumbai Indians, तो क्या हो सकता है, आप क्या प्रेडिक्शन कर सकते हैं इस सामने के बारे में?
प्रेडिक्शन करना तो बहुत मुश्किल है I P L में, टी ट्वेंटी में, क्योंकि कुछ भी हो सकता है, लेकिन मैच जो है वानखेड़े में खेली जाएगी। दोनों ही टीम ने अच्छा परफॉर्म किया है अब तक के I P L में, हालांकि शुरुआत थोड़ी सी हल्की रही थी मुंबई की, लेकिन पिछली मैच में मुंबई ने चेन्नई सुपर किंग्स को हराया है जो चैंपियन टीम थे, और उससे मेरे ख्याल से काफ़ी कॉन्फिडेंस लेवल हाई होगा।
हम्म।
रोहित शर्मा पे सवाल है फिटनेस का, ये तो है ही।
हम्म।
अल अल्जारी जोसेफ जो एक नए गेंदबाज आए हैं, उन पे ज़्यादा निगाहें होगी सबकी कि किस तरह से परफॉर्म करते हैं। जसप्रीत बुमराह और लसित मलिंगा के साथ अगर ये ट्रायो बनता है बॉलर्स का तो किसी टीम के लिए भी भारी बन पड़ सकता है। लेकिन ना भूले कि पंजाब के पास प्लेयर्स हैं जैसे के एल राहुल अच्छे फॉर्म में आए हैं, क्रिस गेल जो कभी भी धुआंधारी जिस तरह से बल्लेबाजी करते हैं वो कभी भी मैच अपने हाथ जिता सकते हैं अपने बल्ले से ही।
हम्म। जी। जी।
और एक और प्लेयर जो मुझे खास लगा है बल्ले बैटिंग में वो है मयंक अग्रवाल, पंजाब के लिए जो खेलते हैं, और वो भी एक उम्मीदवार है वर्ल्ड कप में जाने के लिए इंडिया के लिए।
हम्म।
उसके साथ साथ रवि अश्विन, शुरुआत थोड़ी कंट्रोवर्शियल हुई थी उनकी I P L में, जिस तरह से एक जॉस बटलर को रन आउट किया था, लेकिन ना भूलें बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं और कैप्टनसी भी अच्छी कर रहे हैं।
हम्म।
एम अश्विन खेलते हैं या नहीं, मुजीबुर रहमान, तो उनके पास भी गेंदबाज अच्छे। थोड़ी सी बॉलिंग मुझे लगता है पंजाब की हल्की है, खास करके फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट में। हालांकि मोहम्मद शमी हैं, लेकिन ओवरऑल बॉलिंग अगर देखें तो मुंबई की बॉलिंग बॉलिंग मुझे ज़्यादा स्ट्रांग लगती है। बैटिंग भी अपने लय में आ रही है और होम सपोर्ट तो है ही फैंस का।
जी बिल्कुल सर, लेकिन अभी एक्चुअली वहाँ पे क्या होने वाला है ये तो अभी मैच देखने के बाद ही पता चलेगा।
यस, आठ बजे के बाद शुरू होगा, जब उसके बाद पता चलेगा।
जी बिल्कुल, तो उसकी तो सब राह देख ही रहे हैं, लेकिन ये थी कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और इंटरेस्टिंग बातें क्रिकेट विश्व के बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया सर कि आपने हमारे साथ इतनी इंटरेस्टिंग बातें शेयर की।
Thank you, धन्यवाद ऐश्वर्या।
तो मित्रों, आपको ये एपिसोड कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए देखते रहिएगा Lokmat dot com, Lokmat news dot in. धन्यवाद।